नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके लिए बहुत ही स्पेशल रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। इसका नाम है khandvi. गुजरात की बहुत ही फेमस डिश है। आप देख सकते हैं बहुत ही, जितना देखने में ये बहुत सुंदर है ना, उतना ही खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। आप एक बार ट्राई करेंगे ना तो बार बार बनाएंगे और इसे ब्रेकफास्ट में बना लीजिए या कभी भी आप बना सकते हैं ना। इसे इस तरीके से खाएंगे ना तो आपको बहुत ही मज़ा आ जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले यहाँ पे चार से पाँच हरी मिर्च ले लीजिए और एक इंच के आसपास अदरक का टुकड़ा ले लीजिए। इसको क्या करेंगे कि मिक्सी के जार में डाल देंगे और यहाँ पे इसको पीस लेंगे। थोड़ा सा पानी डाल के भी पीस सकते हैं, दरदरा भी पीस सकते हैं। अब यहाँ पे लेंगे कोई भी बड़ा बर्तन, जैसे मैंने यहाँ पे लिया है एक बड़ा पतीला और यहाँ पे एक कटोरी बेसन लिया है। आप मेज़रमेंट उसी कटोरी या उसी कप से रखिएगा जिससे बाकी की चीज़ में भी आपको मेज़र करनी हो। तो उसी कटोरी से, जिस कटोरी से मैंने बेसन लिया उसी कटोरी से मैं यहाँ पे एक कटोरी दही ले रही हूँ। और दही जितनी खट्टी होगी उतना ही ज़्यादा khandvi बहुत टेस्टी बनती है। तो यहाँ पे एक कटोरी दही, एक कटोरी बेसन और दो कटोरी पानी का इस्तेमाल मैं कर रही हूँ। मैंने पानी पहले ही डाल दिया। आप क्या कीजिएगा, पहले दही को बेसन के साथ अच्छे से फेंट लीजिए ताकि इसमें कोई भी लम्स ना बने, मतलब आपको समय नहीं लगेगा, नहीं तो बहुत ज़्यादा थोड़ी सी मेहनत हो जाती है बाद में इसको घोलने में। तो एक कटोरी मैंने पानी डाला और ये दूसरा कटोरी मैंने पानी डाल दिया। अब डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और उसी चम्मच से डाल देंगे यहाँ पे वन फोर्थ टेस्ट table spoon हल्दी। अगर हल्दी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है तो आधा चम्मच आप डाल सकते हैं। वन फोर्थ table spoon यहाँ पे हींग ऐड करेंगे। हींग से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अब यहाँ पे जो अदरक और मिर्च था हमने पीसा था उसे हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। उसके बाद इसको अच्छी तरीके से मिलाएंगे। बस मैं इसी प्रोसेस के लिए बोल रही थी कि जब अभी भी यहाँ पे आप मिक्स करेंगे ना तो थोड़ी सी गुठलियाँ बन जाएगी, इसलिए अगर आप जो बेसन है और जो दही है उसको पहले मिक्स कर देंगे तो ज़्यादा आसान हो जाएगा। उसके बाद पानी को ऐड कीजिएगा। तो बहुत ही आसान है इसका मेज़रमेंट, मतलब बहुत ज़्यादा आप कंफ्यूज नहीं होंगे। आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा ये लिक्विड हो चुका है, थोड़ा गाढ़ा गाढ़ा सा, यही कंसिस्टेंसी इसकी होनी चाहिए। आप देख सकते हैं। तो एक कप आपकी बेसन और एक कप दही और दो कप पानी, ये मेज़रमेंट है। अब क्या करेंगे, जिस कढ़ाई में आपको पकाना हो तो कोशिश कीजिएगा नॉन स्टिक की कढ़ाई ले, क्योंकि ये नीचे ना लगे, वो कढ़ाई आप ले लीजिएगा। और उसके ऊपर ये जो छनौटा होता है ना, छलनी या कुछ भी इसको बोलते हैं, इसमें रख के इसको छान लेंगे ताकि इसके अंदर जो भी हमने मिक्स किया है, जैसे अभी हमने हरी मिर्च और अदरक का पेस्ट मिक्स किया है, तो वो उसके जो भी आ, मतलब छिलके हैं वो इसमें ना मिक्स हो सके। इसका जो फ्लेवर है इसमें ऑलरेडी आ चुका है। तो देख सकते हैं आप, इसको इस तरीके से इसका फ्लेवर निकाल लेंगे और जो बाकी का जो बच गया है ना, ये हम यहाँ से इसको हटा देंगे।
तो अब इस कढ़ाई को रखेंगे गैस के ऊपर इसे पकाने के लिए और यहाँ पे कोशिश कीजिएगा कि इसे लगातार चलाएं और गैस के फ्लेम को आपको लो ही रखना है, बिल्कुल लो फ्लेम पे पकाना है। अगर आप इसे हाई फ्लेम पे पका देंगे ना तो ये जल्दी सूख जाएगा और जो मतलब हमारी khandvi होगी ना वो कच्ची कच्ची सी लगेगी। तो हमारी khandvi कच्ची भी ना लगे और ये अच्छे से पक भी जाए, तो इसीलिए इसको बिल्कुल ही लो फ्लेम पे पकाएं। अगर आपके पास मतलब आपका जो चूल्हा है तो अगर छोटे वाला है तो उस छोटे वाले चूल्हे पे रखें ताकि और ज़्यादा ये धीरे धीरे पके, जिससे कि इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो आप देख सकते हैं कि धीरे धीरे जो ये khandvi है ये गाढ़ी होती जा रही है कुछ इस तरीके से। आप देख सकते हैं कि पहले से ये ज़्यादा गाढ़ी हो गई है। तो आप देख सकते हैं इसका ये कितनी ज़्यादा गाढ़ी हो चुकी है बनते बनते ही, और इसका कलर भी पूरा चेंज हो चुका है। अब क्या करेंगे ना, कोई भी एक थाली ले लीजिएगा और उसके ऊपर थोड़ा सा लगा के इस तरीके से इसको स्प्रेड करके देखिएगा और ऐसे आपको रोल करके देखना है। अगर ये रोल बनने लगे तो इसका मतलब हमारी khandvi बिल्कुल रेडी है, लेकिन अभी ये रोल नहीं हो रहा है, इसका मतलब इसे अभी हमें और ज़्यादा पकाना है। तो लगातार जो है वो धीमी आंच में आप इसको पकाते रहिएगा। अभी मैं फिर से इसको लगा के चेक कर रही हूँ, तो आप चेक करके ही कीजिएगा ताकि आप बिल्कुल जब क्लियर हो जाए तभी इसको उतारें। आप देख सकते हैं कि अब जो है वो रोल बन रहा है, मतलब ये थोड़ा सा ये आ, मतलब गरम है, तो आप देख सकते हैं कि बहुत अच्छे से इसमें रोल निकल के आ रहा है। इस तरीके से निकलना चाहिए, तो इसका मतलब ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो बस अब हम इसे गैस पे उतार देंगे और फटाफट जो आपकी थालियाँ उसको रेडी रखिए, क्योंकि ये बहुत जल्दी सूख जाता है इसीलिए। और इसको इस तरीके से स्प्रेड करेंगे। आपके पास कोई पतला सा स्प्रेड करने वाला कुछ है तो उसको आप ले लीजिए। मैंने तो यहाँ पे जिस चीज़ से मैं चला रही थी, लकड़ी का जो पलटा होता है उसी से ही स्प्रेड किया है। अगर आपके पास कुछ और है जो जिससे बहुत अच्छे से स्प्रेड हो सके तो उसका इस्तेमाल कर लीजिएगा। और इसे ना जितना पतला आप रखेंगे ना तो उतना ही ज़्यादा ये टेस्टी रहेगी। कोशिश कीजिएगा बिल्कुल पतला पतला ही इसको आप स्प्रेड करें और जल्दी जल्दी स्प्रेड करना है क्योंकि बहुत जल्दी ये सूख जाता है। आप देख सकते हैं। और सारी ही थालियाँ मैंने रेडी रखी हैं और सब में ही बराबर से मैंने डाल दिया है। आप देख सकते हैं और कितनी जल्दी ये सूख गया। अब दोबारा इसे हिला भी नहीं सकते। तो इस तरीके से मैंने सारी ही थालियों में लगा दिया और इसको अभी मैं मतलब ठंडा होने का वेट करूँगी, उसके बाद ही इसे टच करना है। अब तब तक वो ठंडा हो रहा है तो यहाँ पे हम तड़का पैन रख देंगे गैस के ऊपर और इसमें डालेंगे एक चम्मच सरसों के दाने। तो इस तड़के से ना बहुत ही टेस्टी, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। उसके साथ ऐड करेंगे एक चम्मच हरी मिर्च, मतलब आपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दीजिएगा। साथ ही ऐड करेंगे कड़ी पत्ता। तो मैंने जो दो बड़ी बड़े जो टहनी होती है कड़ी पत्ते की वो ऐड करी है। और साथ ही ऐड करेंगे यहाँ पे फ्रेश नारियल। इसको मैंने घिस लिया था नारियल को तोड़ के, बिल्कुल फ्रेश नारियल है, इसी का इस्तेमाल कीजिएगा और इससे टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, यकीन मानिएगा।
तो मतलब अगर आपको प्लेन खानी है तो आप प्लेन भी खा सकते हैं चटनी वगैरह के साथ, मतलब कोई भी पुदीने की चटनी, लहसुन की चटनी डाल सकते हैं, ले सकते हैं इसके साथ। लेकिन इस तरीके से जब आप इसका ये जो मसाला मैंने तैयार किया है ना, स्टफ्ड जिसे बोलते हैं, स्टफ्ड khandvi, तो उससे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हो जाती है। तो बस इसमें स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक ऐड किया है ताकि फीका फीका ना लगे, और ये इसको थोड़ा सा घुमा लेंगे, बिल्कुल रेडी हो गया है। नारियल भी गैस से मैंने उतार दिया। अब क्या करेंगे, इसको स्प्रेड करेंगे हल्का हल्का, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं स्प्रेड कीजिएगा क्योंकि क्या होगा कि अभी ये फोल्ड करना है तो इसे फोल्ड करने में दिक्कत आ सकती है अगर आप ज़्यादा करेंगे तो। उसके ऊपर मैंने यहाँ पे फ्रेश कटा हुआ धनिया पत्ता भी ऐड किया है जिससे फ्लेवर और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा, तो इसे ज़रूर ऐड कीजिएगा। और मेरी मानिए तो आप ज़रूर स्टफ्ड ही बनाइएगा, आपको बहुत मज़ा आएगा खा करके। तो अब मैं क्या करूँगी ना, यहाँ पे इस पर कट्स लगाऊँगी, मतलब बहुत ही शार्प नाइफ़ ले लीजिएगा आप और इस पर बराबर से आपको कट्स लगाने हैं। अब क्या करेंगे, आहिस्ता आहिस्ता ये बहुत स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है, फोल्ड करेंगे क्योंकि ये स्टफ्ड है तो थोड़ा फोल्ड करने में और परेशानी हो सकती है, लेकिन खाने में उतना ही ज़्यादा मज़ा आएगा। तो बिल्कुल धीमे धीमे हल्के हाथों से, कोई जल्दबाजी नहीं करनी है, आराम से इसको फोल्ड कीजिएगा। ये देख सकते हैं आप, और बहुत ईजीली हो जाएगा, आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी। तो आप कैसे भी स्टफ्ड बना लीजिए या प्लेन, ये स्टेप तो बहुत इंपॉर्टेंट है और यकीन मानिए आपको बहुत मज़ा आएगा। मैंने सोचा चलिए यहाँ पे दो दो एक साथ फोल्ड किए जाएं, तो आप देख सकते हैं कि मैं दो दो उठा के एक साथ फोल्ड कर रही हूँ और बहुत इस काम में ना आपको बहुत अलग ही एक्सपीरियंस आएगा, बहुत मज़ा आएगा आपको। आप देख सकते हैं बहुत पतली पतली khandvi और स्टफ्ड khandvi बनके यहाँ पे तैयार हो गई है। आप इसे ब्रेकफास्ट के साथ ले लीजिए, आपको बहुत ही मज़ा आएगा, बहुत ही यूनिक है ये खाने में, मेरी तो बहुत फेवरेट है। तो मैंने यहाँ पे ना इसको रेडी कर लिया, आप देख सकते हैं सारे ही, और ऊपर से जो दो नारियल बचा हुआ था उसको ऊपर से स्प्रेड कर लिया है। और यहाँ पे थोड़ा सा जो है वो धनिया पत्ता भी मैंने जो बचा था उसको भी थोड़ा सा गार्निशिंग में डाल दिया है। आप चाहे तो हरी मिर्च भी फ्राई करके इसके ऊपर डाल सकते हैं। तो बस ये रेडी हो गया है। आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर रेसिपी में कुछ भी अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe करना ना भूलें। और अगर आप मुझे फेसबुक पे देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे पेज को फॉलो कीजिएगा। और आप सभी व्यूअर्स का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।